हालो दोस्तों, टेक्निकल मस्ती चैनल पर आप सभी का स्वागत है और आज की वीडियो में मैं लेके आया हूँ 12,000 रुपे के अंदर आने वाले Realme और Redmi के दो 5G स्मार्टफॉन जिसमें पहला स्मार्टफॉन Realme का recently launched Realme C67 5G और दूसरा Redmi 12 5G तो आज हम करेंगे इन दोनों की unboxing और comparison एक साथ और देखेंगे कौन सा स्मार्टफॉन आप के लिए रहेगा सबसे best तो दोनों ही स्मार्टफॉन 12,000 रुपे के आते हैं, दोनों ही हमारे पास हैं waste variant box packing को देखें तो Redmi के box पर आपको mobile का design देखने को मिल जाता है back side में कुछ highlight features को mention किया हुआ है, इन्हें मैं वीडियो में आपको आगे बताता रहूँगा चलिए फड़ावट से दोनों के box को open कर लेते हैं, तब तक आप channel पर नए आए हो, subscribe जुरूर कर दीजे क्योंकि ऐसी वीडियो आपके लिए आपर regular आती रहती है, तो शुरुवात करते हैं Realme C67 से, सबसे उपर आपको एक mini box मिलता है और इसके अंदर देखते हैं में क्या क्या दिया गया है, तो आपको मिले गया यहाँ quick start guide user manual sim ejector pin, phone की safety के लिए एक flexible transparent silicon का cover काफी soft मिल जाता है, इसके बाद smartphone फिलाल साइड रखके अंदर देखते हैं, तो यहाँ मिलेगा आपको एक 33 watt का super book charger, आदे गंटे में ही mobile को 50% charge कर लेता है और यह जो USB cable है, type A to type C है, length और quality cable की बढ़िया मिल जाती आते हैं, Redmi 12 5G पर सबसे उपर smartphone फिलाल साइड रखके अंदर एक box मिलता है, जिसके back side में sim ejector pin इसमें भी आपको phone की safety के लिए एक flexible transparent silicon का cover मिलता है, हलकी सी matte finishing cover पा आपको देखने को मिलेगी और last में आपको मिलेगा 1.5W का fast charger, phone support करेगा 18W तक ही, और USB cable type A to type C यहां भी मिल जाती है और यह हैं दोनों smartphone जिनका front look एक जैसा देखेगा, दोनों पर आपको punch hold display, pre-applied scratch guard मिल जाता है इनन फिल दोनों ही smartphone हाथ में slim लगते हैं दोस्तों, काफी अच्छे से carry कर सकते हैं, लेकिन थोड़े से बड़े ज़रूर फिल होंगे आपको back side में आपको विल्कुल flat back panel मिलते हैं, लेकिन दोस्तों, realme में मिलीगी आपको plastic polycarbonate body और glass body के साथ Redmi 12 5Z आता है यहां realme और यहां Redmi की branding की गई है, और जो camera medul है दोस्तों, वो दोनों smartphone के काफी अलग मिलते हैं realme 667 का जो camera medul है, बड़ा सा lens हलका सा उबरा हुआ है, और यहां पर अंदर दो camera दिये गए हैं, जिसमें mean camera तो 50 Megavixel का है और 2 Megavixel का एक depth sensor camera दिया गया है with LED flashlight, वहीं पर Redmi 12 5Z इसका जो camera medul है, वो iPhone से inspire होके बनाया गया है lens के जो bumps हैं, वो हलके से उबरे हुए आपको देखेंगे, एक छोटा lens मिलता है, जिसके अंदर LED flashlight को fit किया गया है बाकी आपको यहाँ पर जो mean camera है, वो 50 Megavixel का मिलेगा, 2 Megavixel का depth sensor camera with LED flashlight दिया गया है फ्रेंट में आपको punch hole के अंदर दोनों smartphone 8 Megavixel का selfie camera दे रहे हैं, दोनों smartphone की power को हमने already on करके रखा हुआ है corner चारो तरप से rounded, right side में power on key, just over volume rocker, finger pin sensor भी power on key पर है और side panel विल्कुल flat है, उपर की side आपको secondary mic noise cancellation के लिए realme में दिया गया है वहीं पर Redmi आपको IR blaster दे रहा है जिसका use remote control के लिए आप कर सकते हैं अगल में 3.5 mm का audio jack भी दिया है, Redmi ने left side में sim tray और bottom में आपको 3.5 mm का audio jack realme दे रहा है, बाकी दोनों में आपको primary mic charging jack और speakers भी ये गए है आप दोनों smartphone की जो brightness है, इसे 100%, already 100% है दोस्तों, आप करीब से दोनों की display को देखिए 680 nits की peak brightness आपको realme C63 7 में मिलती है और 580 nits तक की peak brightness आपको redme 12 में मिलती है तो दोस्तो, brightness के मामले में आगे निकल जाता है realme और ज़्यादा colorful display भी आपको realme की ही देखने को मिलेगी edge और bezels corner उपर से पतले पतले, नीचे चिन जादा आपको देखने को मिलती है आइकन आपको नज़र आ रहे होंगे, user interface दोनों का अलग-अलग है, realme में scroll आप करते ही और redme में home screen में right side में scroll करते ही सारे application आपको नज़र आएंगे 120Hz के refresh rate के साथ realme आता है, 90Hz के refresh rate के साथ redme आता है और screen to body ratio 91.40% और 91% का दिया गया है इसके बाद हम दोनों smartphone की display की बात करते हैं तो 6.72 inch की full HD plus IPS LCD के साथ realme C67 आता है जिसका aspect ratio 229, screen resolution 1080 x 2400 pixel, pixel density 392 ppi की इस smartphone में आपको मिलती है दोस्तों, और वही पार redme 12 5Z इसमें आपको मिलती है 6.79 inch की full HD plus IPS LCD aspect ratio है 229, screen resolution 1080 x 2400, 60 pixel density 396 ppi की मिलती है screen production के लिए Corning Gorilla Glass 3 का production भी इसमें आपको दिया गया है height देखें दोनों smartphone की 165.7 mm की height realme में और redme में 168.6 mm की height मिलती है तिकना 7.89 mm की realme की है और 8.1 mm की redme की है weight भी इसका ज़्यादा है दोस्तों 199 gram जबकि 190 gram का realme है और दोनों के अंदर 5000 image की battery लगी हुई है दोनों smartphone android 13 की साथ आते हैं दोस्तों बात करें प्रोसेसर की तो 2.2 GHz का octa core processor दिया गया है दोनों smartphone में लेकिन जो chipset है वो realme में आपको MediaTek Demons D6100 Plus का मिलता है और Redmi 12 में आपको Qualcomm Snapdragon 4 Gen 2 का दिया गया है यह based है 4NM के fabrication पर, realme based है 6NM के fabrication पर, graphic, mali G57 और Adreno 613 के दिये गए है 4GB RAM मिलती है दोनों smartphone में LPDDR4X की virtual RAM का support दोनों में मिल जाता है और storage 128GB का दिया गया है, expendable memory 1TB तक बढ़ा सकते हैं storage type UFS 2.2 का दोनों smartphone में मिल जाता है अब एक छोटी सी नजर दोनों smartphone के camera पर डालते हैं तो दोनों smartphone के rear camera को मैंने open कर लिया है और camera के लेटी में देखें तो ज़्यादा colorful camera तो realme का लग रहा है दोस्तों लेकिन जो natural color है वो Redmi का camera ज़्यादा better तरीके से दिखा रहा है zooming power देखते हैं 10x और Redmi से भी 10x दोनों से आप 10 गुना तक zoom कर सकते हो यह full 10x zoom quality दोनों smartphone के आप यहाँ पर देख सकते हैं ported का option दोनों से मिल जाता है full HD में दोनों से आप video suit कर सकते हैं 1080p में 30 fps में front हो चाहे rear camera हो बाकी front camera भी open कर लिया है दोस्तों और 8 Megawixel के selfie camera है और ज्यादा better selfie camera तो मुझे यहाँ पर personally Realme 667 का लग रहा है दोस्तों आपको किसका लग रहा है आप comment box में बता सकते हैं तो friends यह थे 12,000 रुपे के अंदर आने वाले Realme और Redmi company के दो बहतरीन 5G smartphone दोनों ही smartphone आते हैं अपनी बिसेस खोबियों के साथ लेकिन बात आती है मैं कौन सा smartphone purchase करना चाहिए तो दोस्तों अगर आपको latest smartphone की ओर जाना है तो Realme 667 अभी आपके लिए best option है वो सकता है दोस्तों कुछी दिन में इसका price drop हो जाए तो आपके लिए एक बढ़िया choice रह जाएगी मेरे द्वार दीगी जानकारी आप सबके जरूर कुछ न कुछ काम आएगी जिससे आपको एक नए smartphone purchase करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी मिलता एगली वीडियो बेगले अन्वोक्सिंग के साथ अब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद